एक लंबी गहरी सांस लेंगे, नाक से नाभि तक, नाभि से नाक तक। अपने दोनों कानों के बीच में एक सीधी लाइन खींचेंगे, नाक के पीछे, दोनों कानों के बीच में, तालू के ऊपर और ब्रह्मरंध्र के नीचे। इस स्थान पे हमारे सारे कंट्रोल्स हैं, तो हमारा कंट्रोलर यहीं पे विराजमान होगा। इस आधार पे हम इस प्रक्रिया को जागृत करेंगे और अपनी आत्मा को इस कंट्रोलर वाले स्थान पर बिठाएँगे। श्रीं ह्रीं श्रीं ह्रीं श्रीं ह्रीं। आज चौथा नवरात्र है, कूष्मांडा देवी का दिन है। कूष्मांडा देवी वायु के भीतर जो जीवनी शक्ति है उसको प्रकट करती है। वायु का स्वरूप कूष्मांडा, जैसे कद्दू का आकार होता है, बिल्कुल इसी प्रकार से इस अखिल ब्रह्मांड में वायु का स्वरूप हमें पता चलता है। लंग्स, रेस्पिरेटरी सिस्टम, इन सब की अधिष्ठात्री ये कूष्मांडा देवी है। ये कूष्मांडा देवी ही एक प्रकार से गायत्री और महामृत्युंजय जीवित व्यक्ति का लक्षण ये श्वास प्रश्वास ही है। ये श्वास प्रश्वास की जो शक्ति जो है वो गायत्री है। और ये शक्ति हमारे भीतर जागृत जब तक रहती है तब तक हम जीवन को प्राप्त करते हैं। जैसे ही ये शक्ति हमारा शरीर छोड़ती है तब हम मृत्यु को प्राप्त होते हैं। उस महामृत्युंजय को जो ब्रह्मा जी के जैसे हैं, गायत्री, सावित्री और सरस्वती, इन तीन स्वरूप में जो देवी शक्ति उनके साथ में है, उनको कूष्मांडा देवी जैसे स्वरूप में अपने गले में, अपनी श्वास में महसूस करेंगे। अब अपने लंबिकाग्र चक्र जो नाक के पीछे है, वहाँ से अपने ध्यान को पहले मणिपुर चक्र, नाभि चक्र, फिर स्वाधिष्ठान चक्र, फिर अनाहत चक्र, हार्ट चक्र, और फिर अपने विशुद्धि चक्र गले में अपनी अटेंशन को लेकर जाएँगे। और यहाँ पर हम 108 लक्ष लक्ष्मी बीज मंत्र कि वो कौन है जो हमारे लंग्स को, रेस्पिरेटरी सिस्टम को ऊर्जा प्रदान करता है। पहले इस चक्र को जागृत करेंगे। हम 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 हम। अब लक्ष्मी जी के 108 नाम जो 108 प्रकार के उद्देश्य को प्रकट करते हैं, उसको अपने गले में जागृत करेंगे। लक्ष्मी मना पत लक्ष्मी मना ह लक्ष्मी मना ज्ञ लक्ष्मी मना व लक्ष्मी मना अंच लक्ष्मी मना अंड लक्ष्मी मना अंग लक्ष्मी मना दध लक्ष्मी मना पतः लक्ष्मी मना पतज्ञ लक्ष्मी मना पतव लक्ष्मी मना पतंच लक्ष्मी मना पतंड लक्ष्मी मना पतंग लक्ष्मी मना पतद लक्ष्मी मना पतद घन लक्ष्मी मना पतंज लक्ष्मी मना हपत लक्ष्मी मना हज्ञ लक्ष्मी मना हव लक्ष्मी मना हंज लक्ष्मी मना हंड लक्ष्मी मना हंग लक्ष्मी मना हद लक्ष्मी मना हग्न लक्ष्मी मना हंज लक्ष्मी मना ज्ञपत लक्ष्मी मना ज्ञह लक्ष्मी मना ज्ञव लक्ष्मी मना ज्ञंच लक्ष्मी मना ज्ञंड लक्ष्मी मना ज्ञध लक्ष्मी मना ज्ञग्न लक्ष्मी मना ज्ञंच ज्ञंज लक्ष्मी मना वपत लक्ष्मी मना वह लक्ष्मी मना वज्ञ लक्ष्मी मना वंच लक्ष्मी मना वंड लक्ष्मी मना वंग लक्ष्मी मना वद लक्ष्मी मना वगन लक्ष्मी मना वंज लक्ष्मी मना अंचपत लक्ष्मी मना अंचह लक्ष्मी मना अंचज्ञ लक्ष्मी मना अंचव लक्ष्मी मना अंचंड लक्ष्मी मना अंचंग लक्ष्मी मना अंचध लक्ष्मी मना अंचग्न लक्ष्मी मना अंचज लक्ष्मी मना अंडपत लक्ष्मी मना अंडह लक्ष्मी मना अंडज्ञ लक्ष्मी मना अंडव लक्ष्मी मना अंडंच लक्ष्मी मना अंडंग लक्ष्मी मना अंडध लक्ष्मी मना अंडग्न लक्ष्मी मना अंडंज लक्ष्मी मना अंगपत लक्ष्मी मना अंग लक्ष्मी मना अंगवलक्ष्मी मना अंगंच लक्ष्मी मना अंगंड लक्ष्मी मना अंग दद लक्ष्मी मना अंग घन लक्ष्मी मना अंग अंज लक्ष्मी मना ददपत लक्ष्मी मना दध लक्ष्मी मना दध ज्ञ लक्ष्मी मना ददव लक्ष्मी मना दधंच लक्ष्मी मना ददंड लक्ष्मी मना ददंग लक्ष्मी मना दद घन लक्ष्मी मना ददंच लक्ष्मी मना घनपत लक्ष्मी मना घना लक्ष्मी मना घनज्ञ लक्ष्मी मना घनव लक्ष्मी मना घनंच लक्ष्मी मना घनंड लक्ष्मी मना घनंग लक्ष्मी मना घनद लक्ष्मी मना घनंज लक्ष्मी मना अंजपत लक्ष्मी मना अंजह लक्ष्मी मना अंजज्ञ लक्ष्मी मना अंजवलक्ष्मी मना अंचंड लक्ष्मी मना अंचंग लक्ष्मी मना अंच दद लक्ष्मी मना अंच घन लक्ष्मी मना अंज अंचज लक्ष्मी मना शलक्ष्मी मना तलक्ष्मी मना यलक्ष्मी मना वलक्ष्मी मना लक्ष्मीरी मना खलक्ष्मी मना घलक्ष्मी मना अंगलक्ष्मी मना चलक्ष्मी मना छलक्ष्मी मना जलक्ष्मी मना झलक्ष्मी मना यलक्ष्मी मना टलक्ष्मी मना ठलक्ष्मी मना डलक्ष्मी मना ढलक्ष्मी मना अणालक्ष्मी मना थलक्ष्मी मना दलक्ष्मी मना घलक्ष्मी मना नलक्ष्मी मना पलक्ष्मी मना फलक्ष्मी मना बलक्ष्मी मना ललक्ष्मी मना सलक्ष्मी मना।
अब अपने विशुद्धि चक्र को अपने शरीर के बाहर जो महाशक्ति स्वरूपा, जिसके अनेक नाम हैं, महालक्ष्मी, महासरस्वती, महाकाली, महासती, महादुर्गा, ऐसे अनेक नाम वाले जो विराट शरीर है, जिसमें ये अखंड ब्रह्मांड समा जाता है, अपने शरीर के बाहर उस विराट शरीर के देवी स्वरूप में जो विशुद्धि चक्र है, देवी का जो गला जो है, उसमें अपने विशुद्धि चक्र को विलीन करेंगे। और ये 108 लक्ष्मी बीज मंत्र को देवी के गले में जागृत करेंगे, ताकि हम दोनों का लक्ष्य सदैव एक रहे, हमारी लक्ष्यपूर्ण वाणी हो। इसके लिए अपने विशुद्धि चक्र में उस प्रक्रिया को जानेंगे। लक्ष्मी मना पत लक्ष्मी मना ह लक्ष्मी मना ज्ञ लक्ष्मी मना व लक्ष्मी मना अंच लक्ष्मी मना अंड लक्ष्मी मना अंग लक्ष्मी मना दद लक्ष्मी मना पता लक्ष्मी मना पतज्ञ लक्ष्मी मना पत्व लक्ष्मी मना पतंच लक्ष्मी मना पतंड लक्ष्मी मना पतंग लक्ष्मी मना पतद लक्ष्मी मना पतघ्न लक्ष्मी मना पतंज लक्ष्मी मना हपत लक्ष्मी मना हग्य लक्ष्मी मना हव लक्ष्मी मना हंच लक्ष्मी मना हंड लक्ष्मी मना हंग लक्ष्मी मना हद लक्ष्मी मना हग्न लक्ष्मी मना हंज लक्ष्मी मना ज्ञपत लक्ष्मी मना ज्ञह लक्ष्मी मना ज्ञव लक्ष्मी मना ज्ञंच लक्ष्मी मना ज्ञंड लक्ष्मी मना ज्ञध लक्ष्मी मना ज्ञग्न लक्ष्मी मना ज्ञंज लक्ष्मी मना वपत लक्ष्मी मना वह लक्ष्मी मना वज्ञ लक्ष्मी मना वंच लक्ष्मी मना वंड लक्ष्मी मना वंग लक्ष्मी मना वद लक्ष्मी मना वग्न लक्ष्मी मना वंज लक्ष्मी मना अंजपत लक्ष्मी मना अंजा लक्ष्मी मना अंच ज्ञलक्ष्मी मना अंचवलक्ष्मी मना अंचंड लक्ष्मी मना अंचंग लक्ष्मी मना अंचद लक्ष्मी मना अंचग्न लक्ष्मी मना, अंचज लक्ष्मी मना, अंडपत लक्ष्मी मना, अंडह लक्ष्मी मना, अंडज्ञ लक्ष्मी मना, अंडवलक्ष्मी मना, अंडंच लक्ष्मी मना, अंडंग लक्ष्मी मना, अंडदद लक्ष्मी मना, अंडग्न लक्ष्मी मना, अंडंज लक्ष्मी मना, अंगपत लक्ष्मी मना, अंगह लक्ष्मी मना, अंगवलक्ष्मी मना, अंगंच लक्ष्मी मना, अंगंड लक्ष्मी मना, अंगद लक्ष्मी मना, अंग घन लक्ष्मी मना, अंग अंज लक्ष्मी मना, ददपत लक्ष्मी मना, दध लक्ष्मी मना, ददज्ञ लक्ष्मी मना, ददव लक्ष्मी मना, दद अंच लक्ष्मी मना, ददंड लक्ष्मी मना, ददंग लक्ष्मी मना, दद घन लक्ष्मी मना, दद अंच लक्ष्मी मना, घनपत लक्ष्मी मना, घना लक्ष्मी मना, घनज्ञ लक्ष्मी मना, घनन घनव लक्ष्मी मना, घनंच लक्ष्मी मना, घनंड लक्ष्मी मना, घनंग लक्ष्मी मना, घनद लक्ष्मी मना, घनंज लक्ष्मी मना, अंजपत लक्ष्मी मना, अंजह लक्ष्मी मना, अंजज्ञ लक्ष्मी मना, अंजव लक्ष्मी मना, अंचज लक्ष्मी मना, अंचंड लक्ष्मी मना, अंचंग लक्ष्मी मना, अंच दद लक्ष्मी मना, अंचग्न लक्ष्मी मना, शलक्ष्मी मना, तलक्ष्मी मना, यलक्ष्मी मना, वलक्ष्मी मना, लक्ष्मी मना, खलक्ष्मी मना, घलक्ष्मी मना, अंग लक्ष्मी मना, च लक्ष्मी मना, छ लक्ष्मी मना, ज लक्ष्मी मना, जलक्ष्मी मना, य लक्ष्मी मना, ट लक्ष्मी मना, ठ लक्ष्मी मना, ड लक्ष्मी मना, ठ ढ लक्ष्मी मना, अणा लक्ष्मी मना, थ लक्ष्मी मना, the the Lakshmi मना, ध लक्ष्मी मना, न लक्ष्मी मना, प लक्ष्मी मना, फ लक्ष्मी मना, ब लक्ष्मी मना, य लक्ष्मी मना, स लक्ष्मी मनः। अब हमारा विशुद्धि चक्र देवी के विशुद्धि चक्र में विलीन हो गया है। अब हम दो नहीं एक शरीर हो गए हैं। अब अपने संपूर्ण शरीर में चामुंडा के महामंत्र को धारण करेंगे, जो हमें संपूर्णता प्रदान करता है। उस ऊर्जा को हमारे भीतर प्रवेश होने के बाद हमारे प्रत्येक अवयव में पूर्णता प्राप्त होती है। हम अपने गैप्स, चैलेंजेस, डिजायर से ऊपर उठकर पूर्ण हो जाते हैं।
जैसे कोई बच्चा वीडियो गेम खेलने में अभ्यस्त हो जाता है तो उसको पहले से पता होता है कि कौन सा चैलेंज आएगा, उसको कैसे पूरा करना है। उसको शोक, दुख, हर्ष कुछ भी महसूस नहीं होता। उसी प्रकार से इस पूर्ण मंत्र से इस पूर्णता को हम अपने भीतर प्रत्येक चक्र में जागृत करेंगे और देवी से ये प्रार्थना करेंगे कि हमारे भीतर समस्त हिंदुओं को रोग मुक्त करने का हीलिंग एबिलिटी जागृत हो, हम पूर्णता को प्राप्त करें। देवी अपने स्वरूप के बारे में इन बीज मंत्रों के विज्ञान को हमारे भीतर जागृत करे, ऐसी हमारी प्रार्थना है। अंचंड त्वा महालक्षरी, इस बीज मंत्र को हम अपनी नाभि से मणिपुर चक्र से शुरू करके ऊपर सहस्त्रार चक्र बंद तक लेकर जाएंगे। सबसे पहले मणिपुर चक्र। वम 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 वम। अंचंड त्वमालशक्षरी लक्ष्मी त्वं श्री तं श्री च शाशमुषण्डा हस्येश्वरी संचय मनस्वाहा। अंचंड त्वमालशक्षरी लक्ष्मी त्वं श्री तं श्री च शाशमुषण्डा हस्येश्वरी संचय मनस्वाहा। लक्ष्मी त्वं श्री तं श्री च शाशमुषण्डा हस्येश्वरी संचय मनस्वाहा। लक्ष्मी त्वं श्री तं श्री च शाशमुषण्डा हस्येश्वरी संचय मनस्वाहा। लक्ष्मी त्वं श्री तं श्री च शाशमुषण्डा हस्येश्वरी संचय मनस्वाहा। मणिपुर चक्र से नीचे जाते हुए स्वाधिष्ठान चक्र को जागृत करेंगे। अंचंड त्वं महलशक्षरी लक्ष्मी त्वं श्री तं श्री च शाशमुषण्डा हस्येश्वरी संचय मनस्वाहा। लक्ष्मी त्वं श्री तं श्री च शाशमुषण्डा हस्येश्वरी संचय मनस्वाहा। लक्ष्मी त्वं श्री तं श्री च शाशमुषण्डा हस्येश्वरी संचय मनस्वाहा।
अब स्वाधिष्ठान चक्र से ऊपर उठते हुए अनाहत चक्र में प्रवेश करेंगे। अंचंड त्वमालशक्षरी लक्ष्मी त्वं श्री तमसी च शाशमूषण्डा हस्येश्वरी संचय मनस्वाहा। लक्ष्मी त्वं श्री तमसी च शाशमूषण्डा हस्येश्वरी संचय मनस्वाहा। लक्ष्मी त्वं श्री तमसी च शाशमूषण्डा हस्येश्वरी संचय मनस्वाहा। यम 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 यम। अब अनाहत चक्र से विशुद्धि चक्र में जाएंगे। अंचंड त्वमालशक्षरी लक्ष्मी त्वं श्री तमसी च शाशमूषण्डा हस्येश्वरी संचय मनस्वा। लक्ष्मी त्वं श्री तमसी च शाशमूषण्डा हस्येश्वरी संचय मनस्वाहा। लक्ष्मी त्वं श्री तमसी च शाशमूषण्डा हस्येश्वरी संचय मनस्वाहा। लक्ष्मी त्वं श्री तमसी च शाशमूषण्डा हस्येश्वरी संचय मनस्वाहा। अब अपने मूलाधार चक्र में लम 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 लम। अंचंड त्वमालशक्षरी लक्ष्मी त्वं श्री तमसी च शाशमूषण्डा हस्येश्वरी संचय मनस्वाहा। लक्ष्मी त्वं श्री तमसी च शाशमूषण्डा हस्येश्वरी संचय मनस्वाहा। लक्ष्मी त्वं श्री तमसी च शाशमूषण्डा हस्येश्वरी संचय मनस्वाहा। लक्ष्मी त्वं श्री तमसी च शाशमूषण्डा हस्येश्वरी संचय मनस्वाहा। अब अपने ध्यान को अपने आज्ञा चक्र में ले जाएंगे। तम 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 तम। अंचंड त्वमालशक्षरी लक्ष्मी त्वं श्री तमसी च शाशमूषण्डा हस्येश्वरी संचय मनस्वाहा। लक्ष्मी त्वं श्री तमसी च शाशमूषण्डा हस्येश्वरी संचय मनस्वाहा। लक्ष्मी त्वं श्री तमसी च शाशमूषण्डा हस्येश्वरी संचय मनस्वाहा। लक्ष्मी त्वं श्री तमसी च शाशमूषण्डा हस्येश्वरी संचय मनस्वाहा। अब अपने ध्यान को आज्ञा चक्र से भीतर नीचे की तरफ लंबिकाग्र चक्र में प्रवेश करेंगे। यहाँ क्षत्रिय वाले क्ष की ध्वनि जागृत करती है। शम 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 शम। अंचंड त्वमालशक्षरी लक्ष्मी त्वं श्री तमसी च शाशमूषण्डा हस्येश्वरी संचय मनस्वाहा। लक्ष्मी त्वं श्री तमसी च शाशमूषण्डा हस्येश्वरी संचय मनस्वाहा। लक्ष्मी त्वं श्री तमसी च शाशमूषण्डा हस्येश्वरी संचय मनस्वाहा। लक्ष्मी त्वं श्री तमसी च शाशमूषण्डा हस्येश्वरी संचय मनस्वाहा। लक्ष्मी त्वं श्री तमसी च शमूषण्डा हस्येश्वरी संचय मनस्वाहा। यहाँ से ऊपर उठते हुए अपने लंबिकाग्र चक्र में से निकलकर सहस्त्रार चक्र में प्रवेश करेंगे। यहाँ षटकोण के श्वास की ध्वनि इस चक्र को जागृत करती है। क्षम शम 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 शम। अंचंड त्वमालशक्षरी लक्ष्मी त्वं श्री तमसी च शाशमूषण्डा हस्येश्वरी संचय मनस्वाहा। लक्ष्मी त्वं श्री तमसी च शाशमूषण्डा हस्येश्वरी संचय मनस्वाहा। लक्ष्मी त्वं श्री तमसी च शाशमूषण्डा हस्येश्वरी संचय मनस्वाहा। लक्ष्मी त्वं श्री तमसी च शाशमूषण्डा हस्येश्वरी संचय मनस्वाहा। अब सहस्त्रार चक्र बंद में जाएंगे। माँ से इसको जागृत करेंगे। मम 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 मम। अंचंड त्वमालशक्षरी लक्ष्मी त्वं श्री तमसी च शाशमूषण्डा हस्येश्वरी संचय मनस्वाहा। लक्ष्मी त्वं श्री तमसी च शाशमूषण्डा हस्येश्वरी संचय मनस्वाहा। लक्ष्मी त्वं श्री तमसी च शाशमूषण्डा हस्येश्वरी संचय मनस्वाहा।
अब अपने सहस्त्रार चक्र बंद को अपने शरीर के बाहर जो देवी का शरीर है उसके सहस्त्रार चक्र बंद में इसको विलीन करेंगे। अंचंड त्वमालशक्षिणी लक्ष्मी त्वं श्री त्वं श्री च शाशौ हस्येश्वरी संचय मनस्वाहा। लक्ष्मी त्वं श्री तमसी च शौमूषण्डा हस्येश्वरी संजय मनस्वाहा। लक्ष्मी त्वं श्री तमसी च शौमूषण्डा हस्येश्वरी संचय मनस्वाहा। अब हम देवी के शरीर में हैं। यहाँ पर हम वागीश्वरी देवी के बीज मंत्रों को अपने सहस्त्रार चक्र बंद में जागृत करेंगे, जो हमारे विचार और विचारों से उत्पन्न होने वाली वाणी को मधुर बनाता है, उसको प्रेरणादायक बनाता है। उस वाणी की अधिष्ठाता लक्ष्य बीज मंत्र से जोड़ते हुए उसको जागृत करने की प्रार्थना करेंगे। श्व लक्ष्य मपत लक्ष्य पतलक्ष्य, इस प्रकार से इसको जागृत करेंगे। श्व मना लक्षो मना मपत लक्षो मना पतत लक्षो मना हलक्ष्व मना ज्ञलक्ष्व मना अंचलक्ष्व मना अंडलक्ष्व मना अंगलक्ष्व मना मलक्ष्व मना दधलक्ष्व मना घनलक्ष्व मना अंजलक्ष्व मना महलक्ष्व मना मज्ञलक्ष्व मना मलक्ष्वरः मना मंचलक्ष्व मना मंडलक्ष्व मना मंगलक्ष्व मना मदलक्ष्व मना मगनलक्ष्व मना मंजलक्ष्व मना पद्मलक्ष्व मना पतःलक्ष्व मना पतज्ञलक्ष्व मना पतलक्ष्वरो मना पतंचलक्ष्व मना पतंडलक्ष्व मना पतंगलक्ष्व मना पतदलक्ष्व मना पतग्नलक्ष्व मना पतंजलक्ष्व मना हमलक्ष्व मना ह पतलक्ष्व मना हज्ञलक्ष्व मना हलक्ष्व हलक्ष्व्रः मना हंचलक्ष्व मना हंडलक्ष्व मना हंगलक्ष्व मना हद हदध लक्ष्व मना हगन लक्ष्व मना हंज लक्ष्व मना ज्ञम लक्ष्मना ज्ञपत लक्ष्मना ज्ञह लक्ष्मना ज्ञह लक्ष्मना ज्ञलक्ष्वमना ज्ञंच लक्ष्मना ज्ञंड लक्ष्मना ज्ञध लक्ष्मना ज्ञगन लक्ष्मना ज्ञंज लक्ष्मना मलक्ष्मना पत लक्ष्मना हलक्ष्मना ज्ञलक्ष्मना अंच लक्ष्मना अंड लक्ष्मना अंग लक्ष्मना दद लक्ष्मना दद घन लक्ष्मना ददंज लक्ष्मना घन मलक्ष्मना घन पत लक्ष्मना घन लक्ष्मना घनज्ञ लक्ष्मना घन लक्ष्मना घनंच लक्ष्मना घनंड लक्ष्मना घनंग लक्ष्मना घनद्ध लक्ष्मना घनंज लक्ष्मना अंजम लक्ष्मना अंजपत लक्ष्मना अंजह लक्ष्मना अंजज्ञ लक्ष्मना अंज लक्ष्मना मना अंचज लक्ष्वः मना अंजंड लक्ष्मना अजंग लक्ष्मना अंज दध लक्ष्मना अंजग्न लक्ष्मना य लक्ष्मना ललक्ष्मना शलक्ष्मना सलक्ष्मना लललक्ष्मना कलक्ष्मना खलक्ष्मना गलक्ष्मना गलक्ष्मना अंगलक्ष्मना चलक्ष्मना छलक्ष्मना जलक्ष्मना झलक्ष्मना यलक्ष्मना टलक्ष्मना ठलक्ष्मना डलक्ष्मना डलक्ष्मना णलक्ष्मना तलक्ष्मना थलक्ष्मना दलक्ष्मना घनलक्ष्मना न लक्ष्मना पल पलक्ष्मना फलक्ष्मना बलक्ष्मना भलक्ष्मना। इस प्रकार देवी के शरीर में बीज मंत्रों को जागृत करके हमारे अपने शरीर में जो ऊर्जा उत्पन्न हुई है उस ऊर्जा को सबसे पहले अपने स्पाउस को देंगे, फिर अपने बच्चों को देंगे, फिर अपने परिवार में अपने माता पिता बाकी सभी संबंधों को देंगे, फिर अपने पितरों को देंगे, फिर अपने गोत्र के ऋषि को देंगे और उस गोत्र में जितने भी परिवार हैं उनको देंगे। फिर समस्त हिंदुओं को देंगे तथा उन लोगों को देंगे जो हिंदू धर्म में आस्था रखते हैं, जो उस संस्कृति में जिनका विश्वास है। और इन सब के भीतर इस ऊर्जा से हम ये प्रार्थना करेंगे कि माँ हमारे भीतर जो हीलिंग या डिस्टेंस हीलिंग करने की शक्ति जो है, जो दूसरे लोगों को रोग मुक्त करती है, हमारे भीतर वो शक्ति जागृत हो, ऐसी हमारी प्रार्थना है। देवी हमारे भीतर कारणभूत शक्ति के तौर पे हमें संपूर्णता प्रदान करें, ऐसी हमारी प्रार्थना है। देवी ने हमारे भीतर इन बीज मंत्रों को जानने की रुचि उत्पन्न करी, जिससे ये अखंड अखिल विश्व ओतप्रोत हो रहा है, चल रहा है, सृष्टि स्थिति संहार कर पा रहा है। ये बीज मंत्रों का ज्ञान हमारे भीतर प्रस्फुटित हो, ऐसी हमारी प्रार्थना है। हम अपनी आवश्यकता से कई हजार गुना धन, स्वास्थ्य, शिक्षा प्राप्त करें और वो जो सरप्लस एनर्जी है उसको, जैसे आपने सूर्य को प्रकाश दिया और वो सूर्य का प्रकाश पृथ्वी, चंद्रमा, मंगल, बुध, बृहस्पति, शुक्र, शनि आदि सब प्राप्त करते हैं और सारी क्रियाएँ होती हैं। उन सब का मूल कारण तो सूर्य है और सूर्य का मूल कारण आप हैं। आप हमारे भीतर उस कारण के जैसे जागृत हों, ऐसी हमारी प्रार्थना है। आप लक्ष्मी स्वरूपा होकर पिछले काफी वर्षों से, अनेक दशकों से भारत में रहने वाले हिंदुओं से उदासीन है और ज्यूज के पास में है। हमारी प्रार्थना है कि आप भारत में पुनः आकर इस देश को समृद्धशाली बनाएँ।
ताकि यहाँ पर शिक्षा, शस्त्र, बल और अर्थ की लोग खोज खोज कर प्राप्ति करें और एक विशाल शक्तिशाली भारतवर्ष पुनः दुनिया देखे। ऐसी हमारी प्रार्थना है, ऐसी हमारी प्रार्थना है, ऐसी हमारी प्रार्थना है। ऐसा ही हो, ऐसा ही हो, ऐसा ही हो।